दोहसर वाइस चुनाव से पहले छोटी से छोटी बातों के भी मायने तलाश जाते हैं फिर पूर्व सीम हरिश रावत और पूर्व सीम तर्वेंद सिंग रावत के बीच मुलाकात तो काफी मायने रखती हैं ऐसे में उत्राखन की सियासी गरियों में गर्माहट बढ़ना ला पहुँचे थे जहां दोनों निताओं के बीच काफी बात चीत हुई है हालकि इस मुलाकात को पूर्व सीम तर्वेंदर सिंग रावत ने शिश्च्राचार मुलाकात बता दिया तर्वेंदर रावत ने कहा कि हरिश रावत जो इसे चलते चलते भेट हुई है कोरोना के इस मुलाकात के कई मतलब है क्योंकि जब तिर्वेंदर रावत प्रादेश के मुख्य मंत्री थे और अपनों के बीच घिरी हुए थे तब विपक्षी पार्टी कॉंग्रेस के सबसे बड़े नेता होने के बाद भी हारिश रावत उनका समर्थन करते दिखाई दिये थे और ऐसे में 2022 चुनाओ से पहले दोनों दिगजों का कॉमन फ्रेंट के घर एक साथ पहुँचना महज इतिफाक नहीं माना जा सकता तो उत्राखंट के दो पूर्वसीय एक साथ दिखाई दिये जिसके बाद कयासों का बादज़ार गर्म हो चुका है दरसल विधान सभाचुनाओ बेहत पास है और ऐसे में दो दलों के नेता जब एक साथ दिखाई दिखाई दिये तो चर्चाए होने लगी है आला की पूर्वसीय एम त्रिवेंदर सिंग रावत ने शिश्टा चार मुलाकात इसे बताया और उन्होंने कहा कि जो ये तस्वीर है ये उस वक्त की है जब वो हरीश रावत के स्वास्त के बारे में उनसे पूछ रहे थे और उन्हें अच्छा लगा कि कुरोना के बाद उनके स्वास्त में काफी सुधार है और हरीश रावत ने कहा कि वो काफी स्वास्त है उसे वक्त की ये तस्वीरे हैं लेकिन जब चुनाओ पास हो तो फिर इस तरीके के तस्वीरे कई बाते कहती हैं कई इशारे करती हैं हाला कि त्रिवेंदर सिंग रावत ने इन तमाम कय प्रियासों से तमाम अटकलों से इंकार किया और उन्होंने कहा कि ये सर्फ और सर श्रिष्टा चार मुलाकात है। प्रियासों से तमाम अटकलों से तमाम अटकलों से इंकार कि ये सर श्रिष्टा चार मुलाकात है।